हेलो गाइस तो सीधा मुद्दे पे आते हैं। तो जैसे कि माई कंप्यूटर के प्रॉपर्टीज़ में आप जाएँगे तो एक मेनू खुलेगा। जैसे कि ये राइट क्लिक किए, राइट क्लिक करने के बाद ये प्रॉपर्टीज़ में जाना है हमारे को। और प्रॉपर्टीज़ में हम जैसे चले गए तो मेनू बार खुल गया। तो मेनू बार को खोलने के बाद आपको कहीं पे भी Generation नहीं दिखेगा। तो आपको ये जो दिख रहा है प्रोसेसर Intel core तो आई फाइव है। ये तो हमको साबित है कि आई फाइव दिखा रहा है, पर Generation का पता कैसा करे? तो बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न होता है, कबाड़ी वालों को इधर उधर में जो भी है बेचारे बहुत, तो उन लोगों को ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। तो ये देखो, सबसे आसान तरीका बता रहा हूँ कि आई फाइव के अंदर में ये प्रोसेसर आपको शो करता है, पर Generation शो नहीं करता है। समझने की बात यह है कि जो आपको ये टू फोर सिक्स दिख रहा है, तो यहाँ पे जो डिजिट दिख रहा है तो सबसे फर्स्ट वाला जो डिजिट है उसको आपको काउंट करना है। जैसे कि यहाँ पे दो नंबर दिख रहा है टू फोर सिक्स, तो टू को हमको पकड़ना है, तो वो है सेकंड Generation. तो आई फाइव हो, i7 हो, कोई भी जनरे कोई भी CPU हो, कोई भी कोर हो, कोई भी CPU हो, तो उसका प्रोसेसर को हमको तो पता चल जाता है, लेकिन उसका Generation का पता नहीं चल पाता है। तो वो टू फोर सिक्स यानी सेकंड है। इसी तरह से अगर ऑफलाइन में जैसे कि आपका laptop ऑन नहीं हो रहा है तो कैसा pata kare CPU को बाहर निकाल के, तो इस तरीके से मैंने मेंशन किया हूँ first generation I three, I five, I seven processor के अंदर में आपको इसी तरह जैसा कि टू फोर सेवन उसमें दिखा रहा था, इसी तरह इसके अंदर में भी लिखा हुआ रहेगा। और यहाँ पे आपको आई थ्री प्रोसेसर लिखा हुआ रहेगा फॉर Generation के लिए। वही जैसे कि शुरू का डिजिट दो है तो सेकंड Generation, शुरू का डिजिट तीन है तो थर्ड Generation, फाइव है तो फिफ्थ Generation, सेवन है तो सेवन Generation. तो इस तरीके से जैसा दिखा रहा है ये i7 six seven लिखा हुआ है, तो सिक्स सेवन मतलब सिक्स Generation हो गया ये i7 का सिक्स Generation. तो इस तरीके से आप CPU को देख के आराम से पता कर सकते हैं। फर्स्ट बस वो डिजिट को काउंट करना है अपने को, जैसे कि ये वाला फोर्थ Generation. तो इस तरीके से और ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे से जुड़े रहिए। यही फंडा laptop में भी यूज़ होता है, यही फंडा डेस्कटॉप में भी यूज़ होता है। और इसके लिए इसके अलावा अगर आपको जैसे आप ऑफलाइन में देखते हैं, जैसे कि आपका बोर्ड ऑन नहीं हो रहा है और तब पता करना है अपने को, तो इस तरीके से हम CPU को निकाल के आई थ्री सेकंड Generation दो सौ बारह है तो सेकंड Generation हो गया, तो ये तीन हज़ार सात सौ सत्तर है तो थर्ड Generation हो गया। इस तरीके से आप समझ गए होंगे आप किस तरीके से देखना है। तो और भी बहुत सारे हिडन टिप्स है जो स्कीमेटिक से भी पता चलता है, तो वो भी बताऊंगा मैं आपको। हैसवेल का कौन सा है, ब्रिज का कौन सा है, तो जुड़े रहिए हमारे से।